जय श्री श्याम दोस्तों, आप लोग कैसे आई होप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो देखिए, घर का सारा काम निबट चुका है, सारी सफ़ाई वगैरह भी हो चुकी है और मैंने बाल वगैरह भी बना लिए हैं। तो मैं लगाने जा रही थी नेल पेंट, पहले मैंने कहा नेल पेंट लगा लेती हूँ, फिर थोड़ी देर आराम कर लूँगी क्योंकि खाना वगैरह भी बनाना है। तो चलिए पहले नेल पेंट लगा लेती हूँ, फिर बनाती हूँ खाना। और फ्रेंड मेरी वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा अपना। अगर कोई गलती हो जाए तो उसके लिए पहले से मैं सॉरी बोलती हूँ। अगर मुझसे कोई मिस्टेक हो जाती है ना तो फ्रेंड मैं उसके लिए पहले से ही सॉरी बोल देती हूँ। तो मेरी वीडियो चलिए मैंने शुरू कर दी है। और क्योंकि ये बच्चों के जाने के बाद की वीडियो है, क्योंकि मैंने बच्चों के जाने से बाद की जो वीडियो होती है ना काम निपटाने की, वो मैंने कल डाल दी थी। तो ये मेरे बच्चों के जाने के बाद, काम निपटने के बाद बैठने की वीडियो है। थोड़ी देर बैठूँगी, नेल पेंट वगैरह लगाऊँगी, फिर खाना बनाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं काम अपना। जय श्री श्याम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ देखिए नेट पेंट लगाने लगी हूँ क्योंकि सारा काम फिनिश हो गया था। तो यहाँ थोड़ी सी धूप आ रही थी तो मैंने तो यहाँ नेट पेंट लगाने लगी थी, पैरों पे लगा ली है मैंने, हाथों पे लगाने लग रही हूँ फ्रेंड। थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है तो मैं लगा लेती हूँ, वैसे तो बच्चों के चक्कर में लग ही नहीं पाता है, थोड़ा सा ही टाइम था मेरे पास। तो खाना बनाने से पहले तो मैंने कहा चलो ये लगा लेती हूँ, और अच्छा भी लग रहा था कलर, साड़ी के जैसा मैच हो जाएगा, तो चलिए लगा लेती हूँ नेट पेंट। वैसे तो टाइम इतना लग ही नहीं पाता है क्योंकि अपने लिए कुछ टाइम निकाल लो, क्योंकि बच्चों का देखना, फिर अपने लिए थोड़ा सा घर का देखना, फिर हस्बैंड का भी करना, हो ही नहीं पाता है, थोड़ा सा टाइम लग ही नहीं पाता है। तो यहाँ देखिए, कहने को तो मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, पर फिर भी सारे काम उन्हें चाहिए ही करने को, क्योंकि गुड़िया मेरी अभी इतनी बड़ी हुई नहीं है, उसके सिर सार धोना, सारे काम मुझे ही करने पड़ते हैं, बाल भी सुलझाना। वो कहती है मम्मी आप ही सुलझा दो बाल, मेरे बाल भी नहीं सुलझते हैं। तो थोड़ा सा टाइम था तो चलिए मैंने सोचा नेट पेंट लगा लेती हूँ। तो देखिए नेट पेंट लगाने के बाद मैं बनाने लगी हूँ खाना, थोड़ी देर रेस्ट करके। तो देखिए एक चम्मच देसी घी डाल दिया है मैंने चावलों में, इससे ना चावल बहुत अच्छे बनते हैं, एक तो खिले खिले बनते हैं और अच्छे बनते हैं। तो हमारी दाल बन चुकी है, दाल की कर दी हमने गैस बंद। तो देखिए चावल कितनी अच्छी तरह खिले खिले बन रहे हैं। और देखिए एक एक चावल बड़ा बड़ा है, अब बड़े वाले बासमती वाले चावल हैं फ्रेंड। तो ये चावल हो चुके हैं हमारे बिल्कुल। तो चलिए देखिए कितना पानी कम रह गया और बन चुके हैं। चलिए इसको छलनी में निकालते हैं, क्योंकि इसका मा, बिना मांड वाले चावल खाते हैं हमारे यहाँ। तो वो देखिए छलनी में निकाल दिए हैं, अब इनका निचड़ जाएगा अच्छी तरह से पानी। फिर मैं इसे भगोने में कर दूँगी। और ये देखिए कितना लंबा दाना है, दिख रहा होगा आपको, देखिए कितने लंबे लंबे दाने। तो हमारा एक एक दाना खिल चुका है चावलों का। तो ये देखिए एक एक दाना अलग अलग है। तो चलिए भगोने में कर देते हैं। और यहाँ करने लगे हैं हम दाल का छोंक, क्योंकि दाल बन चुकी थी। आज मैं बना रही हूँ मूंग उड़द की दाल। तो ये देखिए आधा चमचा मैंने रिफाइंड ले लिया, थोड़ा थोड़ा करके ही डालती हूँ। ये देखिए जीरा, हींग। तो ये देखिए हींग भी मैंने पतंजलि वाली हींग मंगा रखी है, क्योंकि जो हींग थी मेरी ख़त्म हो गई थी फ्रेंड। तो टमाटर, हरी मिर्चें।
देखिए स्वाद के अनुसार नमक नमक मैं थोड़ा ही लगाऊँगी क्योंकि दाल उबलने रखती हूँ ना, जब पकने रखती हूँ तो उसमें थोड़ा सा नमक, हल्दी डाल के रखती हूँ और थोड़ा सा हींग डालती हूँ क्योंकि ये होता है ना दाल में अच्छी तरह हींग का टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ नमक, मिर्च, गरम मसाला, सारे मसाले डाल दिए हैं। और ये देखिए ज़रा सी सूट भी गिर दी, सूट में ज़रूर लगाती हूँ इस दाल में, इस दाल नुकसान नहीं देती है, दाल नहीं तो ये वाली। देखिए धुली हुई दाल तो फ्रेंड वरना बहुत नुकसान देती है। तो ये देखिए, और वैसे भी मैं थोड़ी सी उसमें चने की दाल और थोड़ी सी लाल मसूर की जो दाल होती है ना, वो वाली मिला के बनाती हूँ। तो ये देखिए दाल एक एक दाना खिल रहा है दाल का। तो ये देखिए हमारा छोक हो चुका है दाल का। तो हम ये छोक डालने लग रहे हैं दाल में, और मैं आपसे बता रही थी नुकसान देती है। अगर हम ये दोनों तीनों दाल मिला के बनाते हैं ना, और हींग, ये सारे मसाले, गरम मसाले वगैरह मिला के बनाते हैं तो अच्छी तरह बनाते हैं ना तो नुकसान नहीं देती है। और ये देखिए हमारी मम्मी कहती है, अगर तीनों दाल मिला के बनाओ ना तो फिर नुकसान नहीं देती है। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारी दाल बनकर हुई है रेडी। तो देखिए अभी मैं दिखाती हूँ आपको, एक अभी मसाला इसमें अच्छी तरह से मिलाया है ना मैंने। तो ये देखिए हमारी है दाल बनकर रेडी और यहाँ पे हमारे चावल भी बनकर हो चुके हैं तैयार। तो चलिए फटाफट से सेक लेते हैं रोटियाँ, सलाद वगैरह भी काट लेती हूँ उनके लिए, क्योंकि अगर सलाद रखी रह तो होती है तो, तो मैं काट लेती हूँ, अगर नहीं होती है तो फिर नहीं काट पाती हूँ। तो हमारा खाना था रेडी, तो यहाँ हम काटने लगे हैं उनके लिए सलाद। तो सलाद में एक खीरा रखा था, एक थोड़ी सी आधी मूली रखी थी, एक टमाटर, यही बतेरा रहेगा उनके लिए। तो थोड़ी बहुत बच्चे ले लेंगे और ये ले लेंगे। तो ये देखिए मैंने पहले खीरे का कड़वापन जो होता है ना वो निकाल लिया, फिर मैं उल्टा छी खीरा छीलती हूँ, उससे जो होता है ना कड़वा नहीं लगता खीरा बिल्कुल भी। आप लोग ट्राई करके देखना, अगर जो होते हैं ना कड़वे लगते हैं खीरे, उल्टा छील के देखिए, उससे ना सारा कड़वापन निकल जाता है। तो देखिए मैं हमेशा खीरा जब भी छीलती हूँ उल्टा ही छीलती हूँ। तो ये देखिए आधी मूली रखी हुई थी, इसे भी छील देती हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड को ना फ्रेंड मूली बहुत पसंद है, उन्हें हर खाने के साथ मूली दे दो तो शौक से खा लेते हैं। तो यहाँ देखिए फटाफट से छील देती हूँ मूली और टमाटर वगैरह भी कट कर दूँगी। और क्योंकि खाना तो मैंने तैयार कर लिया है बिल्कुल, तो बस लगाना देना रह गया है कि रोटी वगैरह भी मैंने सेक के ही सलाद काट रही हूँ, क्योंकि ये है ना एक आधी रोटी ही लेते हैं चावलों के साथ, अभी चावलों के साथ तो ज़्यादा रोटी लगती नहीं है, तो इसलिए तीन जनों के लिए दो तीन रोटी सेकनी थी, सेक साक के रख दी है। तो चलिए फटाफट से काटते हैं सलाद और फिर खाना लगाते हैं, क्योंकि ये है ना टाइम पे खाना खा लेना तो बेफिक्रे हो जाते हैं, अपना थोड़ा सा टाइम हमें भी मिल जाएगा। मुझे जो सिलाई वगैरह करनी है, थोड़ा बहुत काम, मुझे गद्दे का कवर भी बनाना है फ्रेंड, क्योंकि उसके लिए टाइम नहीं लग पा रहा है। तो चलिए देखती हूँ आज टाइम लगता है नहीं लगता है। तो ये देखिए क्योंकि जो गद्दा तैयार होके आया था उसके लिए कवर नहीं सिल पाई हूँ मैं अभी बिल्कुल भी, और हमारी रजाइयाँ भी नहीं बन पाई, एक आध दिन में दे के आऊँगी रजाइयाँ बनने।
क्योंकि उसके कवर तो मैंने पक्की सिलाई मार दी है उनमें तो चलिए फटाफट कट चुकी है सलाद। तो ये देखिए रोटियाँ मैं बताई थी ना, दो तीन रोटियाँ सेकनी है मुझे। तो बस ये रखी है, दो एक कटोरदान में आटा ये जो बचा उठा के रख दूँगी और एक तवे पे रखी है रोटी तो इसे अभी सेकूँगी। तो मैं बता रही थी आपको तो ये देखिए दो तीन रोटी सेक दी थी मैंने, जब और लेंगे जब सेक दूँगी। तो फ़िलहाल मैंने ये जो सेक के रखी थी वो करके दे दी है ना, एक तवे पे डाल रखी है अभी। तो चलिए फटाफट और फ्रेंड्स सुबह नाश्ते में मैंने हलवा बनाया था, क्योंकि हस्बैंड को मेरे टाइम नहीं लग पाया था बिल्कुल भी वो हलवा खाने का। तो ये देखिए मैंने उनके लिए कर लिया है हलवा ना खाने में। तो ये देखिए लग चुका है खाना, और खाना पीना खाने के बाद थोड़ा बहुत टाइम लगा था। तो मैं यहाँ करने लगी हूँ, बनाने लगी हूँ चाय, क्योंकि सबने खा लिया था खाना, बच्चों ने भी, हस्बैंड ने भी, तो मेरा भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, क्योंकि मैं फास्ट है। तो यहाँ बनाने लगी हूँ चाय। तो ये देखिए अदरक कस ली है, थोड़ा सा ये मसाला घेर लूँगी, क्योंकि ये गरम मसाला नहीं है फ्रेंड, ये काली मिर्च और लौंग पीस रखी है मैंने इसमें। ये चाय में गिरो ना, बहुत टेस्टी चाय बनती है इससे। एक बार ट्राई करके देखना, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ी सी लौंग पीस के रखना, अच्छी अच्छा लगता है। तो ये देखिए पत्ती डाल दी है, अब इसे पकने देती हूँ, पहले खूब अच्छी तरह से इसे पकाऊंगी और फिर चीनी गिरूँगी मैं इसमें। तो ये देखिए हमारा खूब अच्छी तरह से ये पक चुका है। तो चलिए फटाफट लगाते हैं इसमें चीनी। मैं पकने के बाद ही चीनी घेरती हूँ, चीनी पहले से नहीं घेरती हूँ। तो ये देखिए हमारी चीनी हो चुकी है बिल्कुल। तो ये देखिए मैंने आधी गिलासी दूध ले लिया है, मैं दिखा रही थी आप लोगों को। तो चलिए इसमें दूध डालते हैं खूब अच्छी तरह से पकाने के बाद। तो ये देखिए मैंने दूध लगा दिया है चाय में। अभी इसे खूब अच्छी तरह ये कटोरी मूंगफली ले ली है, क्योंकि मैं मूंगफली से ही चाय पीती हूँ। दिन में कुछ नहीं खाती हूँ, बस शाम को एक टाइम खाना खाती हूँ। जो खाना बनाना होता है, जैसे सब्जी होगी और पराठे हो गए, पूरी होगी, कुछ भी एक टाइम खाना खा लेती हूँ। तो ये देखिए हमारी चाय भी बनकर है रेडी। ये देखिए कितना अच्छी तरह से उबाल आ रहा है इसमें। और थोड़ी सी मेरी हस्बैंड ले लेंगे और मैं ले लूँगी चाय, क्योंकि मैं गिलास वगैरह में तो छानती नहीं हूँ फ्रेंड, मैं लोटे में ही छानती हूँ चाय, क्योंकि मुझसे गिर जाती है चाय, तो मैं सीधा लोटे में छानती हूँ, फिर गिलासों में या कप में जिसमें करनी होती है फिर कर लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरह चाय बना के देखिए। और सर्दी में तो चाय का अलग ही मज़ा है, सर्दी में तो चाय जितनी बार मिल जाओ चाय उतनी बढ़िया लगती है। तो हमारी चाय बनकर है रेडी, आप लोग भी आ जाइए क्योंकि हमने बना ली है चाय। तो चलिए चलते हैं लेके चाय और मूंगफली। और ये देखिए हस्बैंड को दे दूँगी कप में करके। तो चाय वगैरह पीने के बाद सारा काम निपटाने के बाद मेरे पास थोड़ा सा टाइम बचा था। तो देखिए आज मैं क्या कर रही हूँ। तो ये देखिए मेरा चार्जर कितना गंदा हो गया है, बहुत ज़्यादा। जिसे नील पेंट वगैरह छुटाते हैं ना, वो टिश्यू होता है जो, उससे ही मैं अपना चार्जर ये साफ़ करूँगी। और ये पुराना रुमाल ले लिया है।
तो ये देखिए सारा रगड़ रगड़ के इससे अच्छी तरह से साफ़ कर दूँगी और बिल्कुल साफ़ करने के बाद देखिए कितना कालापन उतर रहा है। और फ्रेंड आप लोगों को अगर मेरी थोड़ी सी भी वीडियो अगर अच्छी लगी तो फ्रेंड मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आप लोगों को मेरी वीडियो में क्या ज़्यादा पसंद आया। तो चलिए बस तो यहाँ देखिए चार्जर कितना साफ़ हो गया है। और जो न्यू हो मेरे चैनल पे ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी कोई नई वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे। तो यहाँ देखिए हम लीड जो थी चार्जर की खोल दी थी, तो इसे भी रगड़ दिया है अच्छी तरह से। तो ये पुराना रुमाल था, इस टिश्यू से करने के बाद आइए मैं अच्छी तरह से ना इससे भी कपड़े से भी कर दूँगी, तो दिखाऊँगी आप लोगों को कपड़े पे से कितना गंद उतरा है। और ये है ना कि साफ़ करते रहो ना इन चीज़ों को तो अच्छे से बिल्कुल ठीक रहता है, वरना तो ये गंद काले काले अच्छे नहीं लगते हैं। तो मेरा बेटा कह रहा था मम्मी आज चार्जर नया हो गया है। मैंने कहा हाँ भाई टाइम नहीं लग पा रहा था बिल्कुल भी। तो ये देखिए इसके किनारे वगैरह अच्छी तरह से खूब क्लीन कर दूँगी मैं। आप लोग भी ट्राई करके देखना, आपके चार्जर गंदे हो रहे हो ना इससे तो अच्छी तरह साफ़ हो जाते हैं। तो ये देखिए मैं इससे ही कर रही थी, बिल्कुल एकदम से साफ़ हो जाएगा। तो ये देखिए आपको टिश्यू दिख रहे होंगे इसके सारे कितने काले काले से हो रहे हैं, क्योंकि ये इसके अंदर जो कालापन था सारा निकल गया है इस पे से। तो ये देखिए मैं चारों तरफ से रगड़ रगड़ के खूब अच्छी तरह से क्लीन कर दूँगी इसे। और अच्छा लगता है, ऐसा लगता है नया नया चार्जर आया हो बिल्कुल अभी। तो मैं किनारे इसके आगे पीछे से सारा साफ़ करूँगी। और आप लोग जब साफ़ करोगे मुझे कमेंट करके बताना कि हाँ हमने दीदी से साफ़ कराया चार्जर को और आपका तरीका बहुत अच्छा है। तो ये देखिए, तो ये देखिए हमारी लीड भी कितनी क्लीन हो गई है। तो कपड़े से भी दिखा दूँगी मैं आपको। तो ये देखिए इस तरह रगड़ रही हूँ मैं कपड़े से, उससे ना बिल्कुल साफ़ हो जाती है बिल्कुल। तो ये देखिए, तो चलिए मारते हैं फटाफट से इस पर कपड़ा। फिर शाम की पूजा, दूध चाय वगैरह बहुत काम हो जाता है शाम का भी। तो ये देखिए हमारा कितनी अच्छी तरह से मैंने रगड़ रही हूँ सारे चार्जर को। तो ये जो जो जहाँ जहाँ मुझे हल्का सा निशान दिख रहा है ना फ्रेंड, वहाँ भी मैं दोबारा दोबारा मारने लग रही हूँ। तो ये देखिए मैंने खूब सारे टिश्यू निकाल लिए थे और ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है फ्रेंड, बीस रुपये की डब्बी आती है कुल ये। और इससे बहुत काम हो जाता है, अगर बोर्ड वगैरह जो गंदे होते हैं वो भी साफ़ हो जाते हैं। तो ये देखिए चार्जर बिल्कुल नया है, कोई क्या देगा इसे चार्जर अभी वही था काला। और देखिए कितना गंद उतरा है इन पे से। और ये देखिए रुमाल की भी हालत। तो बस फ्रेंड मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।